नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली अगर आप देखोगे ग्लोबल मार्केट के अंदर बहुत मेजर प्रॉब्लम चल रही है, वहीं पे कुछ अच्छी बातें भी हैं। ये दोनों मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर लास्ट एक महीने का डेटा आप उठा करके देखोगे तो जो यू एस है उसके अंदर लगातार आपको सेलिंग देखने को मिल रही है और करीब करीब दस परसेंट के आसपास यहाँ पे नैस्डैक क्रैश हो चुका है। उसी के साथ साथ पांच परसेंट के आसपास S and P five hundred हो चुका है। और वहीं पे जो फ्राइडे का सेशन था उसके अंदर एंड होते होते यू एस मार्केट काफी ज्यादा क्रश हो चुकी है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें जापान के मार्केट की, तो जापान के मार्केट में भी आपका ध्यान होना चाहिए, because जहां पे यू एस ने ये इस समय पे इंडिकेट किया वहां के फेड ने कि भाई हम हो सकते हैं सितंबर में रेट कट करें, उसी के साथ साथ जो जापान की मार्केट है उन्होंने रेट हाइक करा है। ये बहुत ही उल्टा सिनेरियो इस समय पे चल रहा है, जिस वजह से ये हो सकता है कि जापान के अंदर प्रॉब्लम दिखे। और आप ये समझो अगर जापान में प्रॉब्लम आई तो फिर कहीं ना कहीं पूरी पूरी दुनिया में प्रॉब्लम आएगी, because ये एक स्नोबॉल इफेक्ट जैसे काम करेगा, जैसे कि दो हज़ार सात के अंदर काम किया था। इसी के साथ साथ दो और मेजर पॉइंट शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ग्लोबल रिसेशन की। अगर आप फेड का डेटा उठा करके देखोगे तो वहां पे काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स है जॉब मार्केट के अंदर। जॉब मार्केट काफी ज्यादा तेजी से क्रश हो चुकी है। वहीं पे जो नॉर्मल एवरेज वेज होती थी उसके अंदर भी काफी ज्यादा मेजर डिक्लाइंस देखने को मिल रहा है। इसी वजह से यहाँ पे ग्लोबल रिसेशन आने की बात होनी दोबारा से शुरू हो चुकी है, जिसको टैकल करने के लिए डेफिनेटली जो फेड है वो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट कट कर सकता है। लेकिन अगर हम यू एस की जॉब मार्केट की बात करें तो लास्ट दो डेकेड के अंदर सबसे कम जॉब जनरेशन यू एस के अंदर हुई है और सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट यू एस के अंदर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से यहाँ पर रिसेशन के साइन आते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। सो ग्लोबल रिसेशन एक मेजर इंपैक्ट है, जिस वजह से यू एस का बाजार लगातार नीचे की साइड जा रहा है। इसी के साथ साथ अगर हम जापान के मार्केट को एनालाइज करने की कोशिश करें तो जापान के अंदर इंटरेस्ट रेट हाइक हुआ है, लेकिन जापान में इंटरेस्ट रेट हाइक हुआ तो हुआ क्यों, ये मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, लास्ट एक डेकेड से जापान के अंदर कोई भी इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही थी। इसी के साथ साथ काफी ज्यादा इंटरेस्ट रेट बैलेंस वहां पे देखने को मिलता था और काफी कम इंटरेस्ट रेट पे वहां पे लोन मिलते थे, जिस वजह से कैरी ट्रेड की प्रॉब्लम सामने आई। अब कैरी ट्रेड क्या होता है इसको मैं आपको आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता हूं। आपने कई बार मेरे मुंह से सुना होगा कि भाई मैंने लोन ले लिया और लोन लेकर के इन्वेस्ट किया। इसके पीछे का बेसिक लॉजिक क्या था, लोन मेरे को मिल रहा था करीब करीब दस परसेंट के आसपास, मैं stock market में इन्वेस्ट किया था और मैंने वहां से मैंने फिफ्टी सेवेंटी परसेंट के आसपास का रिटर्न बनाए। इसको हम कहते हैं कैरी ट्रेड। इसका मतलब सिंपल सा ये हो गया कि मैंने मनी बोरो किया जो कि मेरा नहीं था एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट के ऊपर, और उसको मैंने आगे इन्वेस्ट कर दिया because मुझे ये लग रहा था कि भाई मैं ज्यादा पैसा कमा पाऊंगा। अब जब मैंने ज्यादा पैसा कमाया तो जो मेरा बेस अमाउंट था जो मैंने लोन पे लिया था वो मैंने वापस कर दिया और जो ऊपर का पैसा मैंने कमाया वो मेरा। जैसे अगर मैंने एक लाख रुपए लिया और उसको इन्वेस्ट कर दिया, दस परसेंट के आसपास का अगर मैंने इंटरेस्ट लिया तो एक लाख दस हजार मैं साल के एंड में दे दूंगा किसको, बैंक को, और उसके ऊपर अगर मैंने हंड्रेड परसेंट के गेन बनाए तो मेरा नेट नेट प्रॉफिट मिल गया मुझे नब्बे हजार रुपए के आसपास। ठीक है, ये मोटे मोटे तौर पर सिंपल मैंने कैरी ट्रेड का कॉन्सेप्ट आपको समझाया। अब सेम चीज जापान के अंदर हुई। जो जापान की मार्केट थी वो काफी ज्यादा स्टेबल हो रही थी, धीरे धीरे करके वहां पे इन्फ्लेशन का नाम और निशान नहीं था। इसी के साथ साथ इंटरेस्ट रेट इनके ऑलमोस्ट लो के आसपास थे तो दुनिया भर के लोगों ने, इवन जापान की खुद की मार्केट के अंदर भी लोगों ने जापान से पैसा लोन लेकर के दूसरे बाजार के अंदर इन्वेस्ट किया, जैसे मैंने आपको पहले वाला एग्जाम्पल में समझाया, जो कि हम कर रहे हैं अपनी इंडियन मार्केट के अंदर। तो इससे मेजर प्रॉब्लम हुई क्या, जो जापान की करेंसी है उसके अंदर आया काफी मेजर डिप, क्योंकि यहाँ पे जो कैरी ट्रेड था वो काफी ज्यादा तेजी से बढ़ने लग गया। अब जो जापान है उसके अंदर एक मेजर प्रॉब्लम तब शुरू हुई जब यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट है उसको हाई करने की कोशिश करी गई, क्योंकि जो इन्फ्लेशन है वो धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। अब इन्फ्लेशन धीरे धीरे करके क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि अब जो लिक्विडिटी है वो ज्यादा है। जैसे मैंने आपको कैरी ट्रेड बताया, उससे क्या हो रहा है, उससे कुछ ही नहीं हो रहा, उससे ज्यादा से ज्यादा लोग लोन ले रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा चीजें कंज्यूम करने की कोशिश कर रहे हैं, जिस वजह से इन्फ्लेशन धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। अब जैसे ही इंटरेस्ट रेट हाई किया गया, इसके बाद क्या प्रॉब्लम शुरू होने वाली है दुनिया भर के अंदर, ये भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। Let suppose मैंने दस परसेंट के आसपास लोन अमाउंट लिया था, अब एकदम से बैंक आकर के कह दे कि भाई मैं कहीं ना कहीं बारह परसेंट के आसपास अब इंटरेस्ट लूंगा, और इससे क्या होगा, इससे मुझे प्रॉब्लम हो जाएगी। क्यों? हो सकता है मैंने चालीस परसेंट कमाए तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भाई दो परसेंट आप और ले लो, but because of X Y Z reason अगर मैंने सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट कमाए होते जिसमें मेरा दस परसेंट का प्रॉफिट होता, तो मैं ये कहता कि भाई दो परसेंट और चलेगा तो मेरे लिए तो अब कोई बेनिफिट है नहीं, आठ परसेंट के लिए मैं इतना मेजर रिस्क थोड़ा लूंगा। तो यही चीज अब जापान के अंदर हो रही है कि लोगों ने इतना ज्यादा पैसा जापान से लोन लेकर के बाहर इन्वेस्ट कर दिया है, इंटरेस्ट रेट बढ़ने के वजह से अब कहीं ना कहीं वापस से उनको रीपेमेंट करनी पड़ेगी। इसे एक बेसिक एग्जांपल मैं देता हूं, जैसे मैंने अगर एक लाख रुपए लेकर के इन्वेस्ट किया और वहीं पे जो मेरा पैसा है वो बढ़ रहा है तब तो ठीक है, लेकिन वहीं पे मेरा पैसा घटेगा तो मैं क्या करूंगा, मैं डर जाऊंगा, मैं बोलूंगा पहले लोन को निपटा दो। क्यों? क्योंकि भाई हो सकता है जो जॉब है वो कहीं ना कहीं अनसर्टेन हो, ऐसा भी हो सकता है जैसे यू एस के अंदर चल रहा है जॉब मार्केट नहीं है और वहां पे किसी बंदे ने लोन लेकर के इन्वेस्ट किया है, उसकी जॉब चली गई, तो उस केस में क्या करेगा, वो बोले भाई stock market से पैसा निकालो, सबसे पहले पर्सनल लोन दो अपना उठा करके, ताकि मेरे ऊपर जो एक लाइबिलिटी है वो खत्म हो जाए, राइट। तो यही चीज इस समय पे जापान के अंदर होगी कि जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ाया तो दुनिया भर के अंदर जो पैसा है वो जापान का वापस आएगा, और हो सकता है इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से काफी सारे जो बैंक्स है वो कोलैप्स हो जाएं। क्यों? क्योंकि जापान के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, यू एस के अंदर रिसेशन आने वाला है, तो आप ये सोचो कि भाई वहां से वो पैसा निकाल नहीं सकते, यहाँ इन्हें पैसा वापस देना है। सो जो एक स्टेबिलिटी बनने वाली थी इकोनॉमी के अंदर वो कहीं ना कहीं यहाँ पे डिसरप्ट होते हुए दिखेगी, मेजर प्रॉब्लम हो सकता है देखने को मिले। इसी के साथ साथ जो जापान की इकोनॉमी है वो बेस्ड किस पे है ये भी मैं समझाता हूँ आपको। देखो, जापान इनिशियल लेवल पे एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हुआ करता था, इवन आज भी जापान जो है वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ही है। एक्सपोर्ट क्या करते हैं नॉर्मली, वो मैन्युफैक्चरिंग एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे अगर आप इस समय पे देखोगे चाइना सबसे ज्यादा क्या एक्सपोर्ट करता है, वो मैन्युफैक्चरिंग, मतलब सस्ते से सस्ता प्रोडक्ट बना करके बेचता है बाहर, और इसी वजह से चाइना कहीं ना कहीं डोमिनेट करता है। सेम चीज जापान करने की कोशिश करता है। इसी वजह से जो उनकी करेंसी है वो हमेशा वीक रखने की कोशिश करते हैं। इस कॉन्सेप्ट पे मैंने आज से शायद छह सात महीने पहले भी एक वीडियो बनाई थी कि हमारी जो करेंसी अगर एक dollar equal to one rupee हो गई तो हमें कितना मेजर ड्रॉबैक देखने को मिलेगा। लेकिन वही चीज जापान के लिए बहुत अच्छे से काम करती है। क्यों?
अगर आपकी करेंसी वीक है, let suppose, ठीक है, अगर आपका एक डॉलर इक्वल टू सौ रुपए के आसपास है, हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूँ, जापान का around one forty one sixty rupees के आसपास है, अगर एक डॉलर सौ रुपए के आसपास है तो जो बाहर के लोग हैं उनके लिए हम सस्ते हो जाएंगे। तो वो क्या करेंगे, वो ज्यादा से ज्यादा काम हमसे करवाएंगे, इसी के साथ साथ ज्यादा से ज्यादा इंपोर्ट करेंगे हमसे। तो उससे क्या होगा, उनको काफी ज्यादा सस्ते में सामान मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ हमारे लिए क्या बेनिफिट होगा कि हम इंटरनल कंज्यूम करेंगे, मतलब जैसे हम बात करते हैं ना आत्मनिर्भर भारत, वो हम करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारी जो करेंसी है वो वीक है। अगर हम बहुत ज्यादा इंपोर्ट करने लग गए तो जो हमारी करेंसी है उसके अंदर हमें वो जो प्रोडक्ट है वो बहुत ज्यादा महंगे पड़ेंगे। इसी वजह से हम अवॉइड करेंगे कि भाई हम इंपोर्ट ना करें। इसको आप दोबारा रिवाइंड करके सुनना, आपको काफी हद तक चीजें क्लियर हो जाएंगे और, और आपको पता चलेगा कि एक रुपए इक्वल टू वन डॉलर क्यों नहीं होना चाहिए। इससे हमारा जो देश है वो ऑलमोस्ट बर्बाद भी हो सकता है। लेकिन आपको इससे एक चीज और समझनी पड़ेगी कि अगर आप एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड देश हो, मतलब आप बहुत ज्यादा सामान बेचते हो, आपकी करेंसी तब वीक है तो बहुत ज्यादा बेनिफिट है। क्यों? क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग आपसे इंपोर्ट करने की कोशिश करेंगे, तो ये एक बहुत ही अच्छे तरीके से काम करेगा आपके लिए। लेकिन अगर आप एक नेट इंपोर्टर देश हो कि आप बाहर दुनिया से अपने देश के अंदर सामान मंगाते हो, तो आप ये समझो आपके लिए एक डिजास्टर की तरह काम करेगा। क्यों? अब आपका जो देश है वो बहुत ज्यादा महंगा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपकी करेंसी तो वीक है। अब आप क्या करोगे, जो सामान मंगाओगे वो महंगा होगा, तो आपके जो नॉर्मल लोग हैं उसको कंज्यूम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसी वजह से अगर आप इंडिया को देखोगे, इंडिया कहीं ना कहीं अपनी करेंसी को थोड़ा स्ट्रांग रखता है। क्यों? क्योंकि हम नेट इंपोर्टर हैं। हम एक्सपोर्ट क्या करते हैं, हमारा नंबर वन एक्सपोर्ट क्या है अगर आप समझते हो तो क्या हो सकता है? पहला है हमारा I T services. हम सर्विस बेस्ड इकोनॉमी है, ठीक है। सबसे ज्यादा I T हम लोग बेचते हैं लोगों को कि भाई अमेजोन हो गया, एप्पल हो गया, ये सारी सारी जो वेबसाइट बनाना हो गया, बैकएंड का काम हो गया, ये इंडिया से करवाता है, ठीक है। इसी वजह से हम कहीं ना कहीं एक सर्विस बेस्ड इकोनॉमी। क्या हम मैन्युफैक्चरिंग में टॉप पर हैं? नहीं, हम नहीं है मैन्युफैक्चरिंग में टॉप पे। हम कहते हैं हो जाएंगे, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग पे टॉप पे आने के लिए ना आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज्यादा तगड़ा होना चाहिए, आपकी लेबर लेबर क्वालिटी काफी ज्यादा तगड़ी होनी चाहिए, जो कहीं ना कहीं इंडिया के अंदर मिसिंग आपको देखने को मिल रहा है। क्या मैं यहाँ पे इंडिया को बहुत ज्यादा you know नीचा दिखाने की कोशिश करूं? नहीं, ये प्रोसेस है, धीरे धीरे करके अगर गवर्नमेंट इस पे ध्यान देगी तो वो चीज पॉसिबल है, वो चीज इंप्रूव हो जाएगी। सो, इसी वजह से वापस आते हैं अपने जापान वाले टॉपिक के ऊपर। जैसे ये इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए तो अब क्या होगा, जो जापान की इकोनॉमी है, जो उसकी करेंसी है, वो धीरे धीरे करके स्ट्रांग होगी। तो जो इस समय पे जापान एक्सपोर्ट कर पाता है दुनिया भर को सस्ते प्राइस पे, वो आने वाले टाइम पे नहीं होगा। और ये एक और मेजर प्रॉब्लम है। अब अगर ये इन सारी चीजों से जापान ने इंटरनली नहीं निपटा कि भाई हम इसको कैसे बैलेंस करें, जैसे इन्फ्लेशन से यू एस कैसे निपट रहा है कि भाई उसने लिक्विडिटी बढ़ा दी, उसने लिक्विडिटी काट दी, उसी के साथ साथ इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए, इससे क्या हो रहा है, उसके अंदर जो लिक्विडिटी थी वो उसने सक इन करने की कोशिश करी, जिस वजह से अभी आपको देखने को मिल रहा है ग्लोबल रिसेशन। तो सेम तरीके से अगर जापान इसको हैंडल नहीं करता तो आप ये समझो ये कहीं ना कहीं एक स्नोबॉल इफेक्ट क्रिएट करेगा। और जो दो हज़ार सात के अंदर आपको you know Lehman Brother crisis देखने को मिला था, जो हुआ यू एस में था लेकिन उसका इंपैक्ट इंडिया तक आया था, सेम तरीके का इंपैक्ट आपको पूरे लेवल पे देखने को मिलेगा, पूरे ग्लोबल लेवल पे देखने को मिलेगा।
क्योंकि हम इस समय पे जरूरी नहीं है इंडियन लेवल पे you know stuck है, हम ग्लोबली एक्सपोज्ड हैं, तो दुनिया में कहीं कुछ होगा तो इंडिया के अंदर भी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो ये हो गई हमारी सेकंड प्रॉब्लम। थर्ड प्रॉब्लम जो समय पे सबसे बड़ी देखने को मिल रही है वो है इसराइल ईरान की फाइट। देखो यहाँ पे क्या मेजर प्रॉब्लम ये है कि अगर जब ये दोनों देश आपस में लड़ते हैं तो हमें कोई मेजर इंपैक्ट तो नहीं पड़ता, क्योंकि हमारे इतना ज्यादा लेना देना नहीं है। अगर मैं क्रूड क्रूड ऑयल को अवॉइड कर दूं तो इससे ज्यादा कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन आप ये समझो, जैसे ही ग्लोबल लेवल पे ये फाइट, ये लड़ाई झगड़ों का माहौल होता है, तो उससे क्या होता है, उससे क्रूड ऑयल प्राइस पे डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ता है। अब इससे हमारा क्या लेना देना आप पूछोगे, इससे हमें तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, हमारी stock market को क्या लेना देना। देखो इंडिया एक नेट इंपोर्टर है ऑयल के मामले में। हमारा जो सबसे ज्यादा you know budget का पैसा जाता है, हमारा देश सबसे ज्यादा जो डॉलर खर्च करता है वो करता है ऑयल इंपोर्ट के अंदर। अगर आप मान लो नाइन डॉलर पर बैरल के हिसाब से आपको ऑयल मिलता है, हाइपोथेटिकल नंबर है, करंट लेवल का आप जाके चेक कर सकते हो। इसी के साथ साथ जो ईरान और इसराइल है वो फाइट करना शुरू कर दे इस समय पे, तो क्या होगा, तो उस समय पर जो ऑयल प्राइस, जो क्रूड ऑयल प्राइस है वो एकदम से बढ़ जाएंगे और हम नेट इंपोर्टर हैं, राइट। तो हमारा जो महंगापन है वो बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि भाई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगी, क्योंकि हमारा जो जो क्योंकि जो हमारा बेस फेयर है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि भाई ट्रक चलते तो ऑयल के ऊपर ही है ना, तो इस वजह से अगर ऑयल प्राइसेस बढ़ते हैं तो हमारे देश में बहुत मेजर इंपैक्ट देखने को मिलता है। तो ये जो इसराइल और ईरान की लड़ाई है इससे डायरेक्टली हम पे इंपैक्ट नहीं आएगा, लेकिन अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़े तो भी हमारा जो देश है वो कहीं ना कहीं सफर करता हुआ दिखेगा। और इसी वजह से आप देखोगे कि जैसे ही ये फाइट की बात आती है हमारा जो stock market है वो क्रैश करता है। क्यों? क्योंकि हर एक प्रोडक्ट के ऊपर इंपैक्ट आएगा, हर एक प्रोडक्ट के प्रॉफिट मार्जिन पे इंपैक्ट आएगा। क्यों? क्योंकि भाई लॉजिस्टिक कॉस्ट एकदम से बढ़ जाएगी, तो ओ पी एम जिसे हम कहते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, वो एकदम से बढ़ जाएंगे, रेवेन्यू एकदम से गिर जाएंगे। ठीक है, I hope आपको यहां तक भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं फोर्थ ऑप्शन की कि भाई इस समय पे देखो जो बाजार है ना वो बहुत ज्यादा इस समय पे चल चुका है। अगर मैं इंडियन मार्केट की बात करूं, यू एस में तो ऑलरेडी करेक्शन आना शुरू हो चुका है और करेक्शन आना हेल्दी होता है, ये भी मैं आपको समझाऊंगा। देखो इंडिया का जो बाजार है वो वन साइडेड चल रहा है। क्यों चल रहा है, सबसे पहले इसको समझते हैं, फिर यू एस की साइड जाएंगे। इंडिया का बाजार वन साइडेड इस वजह से चल रहा है कि भाई हमारा जो देश है बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है, नहीं डिसेंट लेवल पे ग्रो कर रहा है। इंडिया का बाजार क्या इस वजह से चल रहा है कि भाई जो हमारी कंपनीज है वो बहुत तेजी से you know revenues बना रही है, एक्सपोर्ट पे एक्सपोर्ट कर रही है, नहीं वो भी डिसेंट लेवल पे you know grow कर रही है। अगर आप रिसेंट रिजल्ट्स देखोगे कंपनीज के, चाहे H D F C bank का रिजल्ट उठा करके देख लो, कंज्यूमर का उठा करके देख लो, पब्लिक सेक्टर कंपनी का उठा करके देखो, डिफेंस का उठा करके देखो, ओवरऑल ओवरऑल तरीके से एक डिसेंट लेवल की ग्रोथ है, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। लेकिन जो stock market है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बढ़ रहा है। तो एक मेजर कंसर्न है क्योंकि यहाँ पे आपको कोई भी करेक्शन देखने को नहीं मिला है। और ये करेक्शन हो क्यों नहीं रहा, क्योंकि जो एफ आई आई है वो तो नेट सेलर है और वहीं पे जो जो हमारे डी I I हैं वो नेट बायर है इस समय पे। क्यों? क्या हमारे देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ा है? नहीं, इवन वो कम ही हुआ है रिसेंट पास्ट के अंदर। फिर इतना पैसा कहां से आ रहा है? आपका एक मेजर क्वेश्चन होना चाहिए।
इतना पैसा मार्केट में इस वजह से आ रहा है क्योंकि जो भी पैसा लोगों ने एफ डी में इन्वेस्ट किया हुआ था, एफ डी टूट करके बॉन्ड मार्केट से पैसा निकल करके वो पैसा जा रहा है इस समय पे stock market के अंदर। दो हज़ार बीस के बाद ये मेजर चेंजेस हुए हैं क्योंकि हर इंसान को ये पता है stock market में पैसा बन रहा है, तो हर एक रिटेल इन्वेस्टर अपना पाई पाई उठा करके stock market में लेकर के आ रहा है। तो पार्टिसिपेशन बढ़ने के वजह से जो हमारी stock market है वो वन साइडेड ऊपर जा रही है, ना कि एफ आई आई के इन्वेस्ट करने की वजह से, ना ही फंडामेंटल के वजह से। तो लिक्विडिटी stock market में बढ़ गई है, लेकिन जो लिक्विडिटी मार्केट के अंदर आई है वो ग्रोथ की वजह से नहीं आई है, वो इस वजह से आई है क्योंकि जो एफ डी का पैसा था अब वो बाजार के अंदर आ रहा है। इसको प्रूव करने के लिए आप आर बी आई का डेटा देख सकते हो। रिसेंटली आर बी आई ने लॉन्च किया था कि भाई लास्ट दो डेकेड के अंदर जो सेविंग जो सेविंग्स है वो आज तक सबसे कम दिख रही है बैंक के अंदर। क्यों? क्योंकि जो भी पैसा बैंक में पड़ा था वो सारा का सारा आ रहा है बाजार के अंदर। सो ये भी एक मेजर कंसर्न आपको बाजार में देखने को मिल रहा है। अब जो यू एस का बाजार है वो गिर रहा है, वो इस वजह से गिर रहा है क्योंकि भाई वहां पे इन्फ्लेशन है, जॉब जॉब के इश्यूज चल रहे हैं, लोगों के पास जॉब्स नहीं है, इस वजह से बाजार गिर रहा है। लेकिन इंडियन बाजार नहीं गिर रहा, तो हम एक्सपेंसिव हो जाएंगे ग्लोबल लेवल पे एज अ बाजार कि भाई हमारे अंदर कोई क्यों ही इन्वेस्ट करेगा। अगर आप एक बात बताओ, आपको पता है कि भाई रोड पे चार दुकानें हैं, चारों ऑलमोस्ट सेम तरीके की दुकानें हैं। एक दुकान है जो कि काफी अच्छा माल बेचती है, लेकिन वो माल तो बहुत ज्यादा अच्छा बेचती है लेकिन वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन रोड पे ही लगी हुई है। तो एक बायर कहां से खरीदना चाहेगा? एक बायर खरीदना चाहेगा उस जगह से जहां पे उसको रीजनेबल प्राइस के ऊपर अच्छी क्वालिटी का सामान मिल जाए, राइट। आप कभी भी बहुत ज्यादा पैसा नहीं दोगे सेम क्वालिटी के सामान के लिए। तो इसी वजह से आप सोचो जो ग्लोबल लेवल पे लोग बैठे हुए हैं ना, उनको ये सारी चीजें दिखती हैं। अगर वो जाकर के पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो ऐसे जगह इन्वेस्ट करना चाहेंगे जो उनको चीप दिखे, जो उनको रीजनेबल दिखे। कोई भी इंसान को, किसी भी इंसान को ये पता है कि भाई ये सौ रुपए की चीज है लेकिन एक सौ बीस रुपए में मिल रही है, तो क्या आप जाकर के खरीदोगे? खुद उससे पूछो, आप जाकर के खरीदोगे? आप जाकर के नहीं खरीदोगे। आप बोलोगे भाई ये तो महंगी हो गई है तो मैं इसको क्यों खरीदूं, मेरे को सौ रुपए में तो इससे अच्छी चीज मिल रही है कहीं और पे। तो इसी वजह से जो बाजार एक्सपेंसिव होता है, एफ आई आई की इन्वेस्टिंग कहीं ना कहीं थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाती है। इसी वजह से आप देखो एफ आई आई नेट seller देख रहे हैं, डी I I net buyer देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप उठा करके दे रहे हो पैसा म्यूचुअल फंड का। म्यूचुअल फंड भाई करे तो करे क्या, वो चाहे ना चाहे उसको मतलब इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा बाजार में। काफी सारे म्यूचुअल फंड्स, चाहे आप स्मॉल कैप की बात करोगे, मिड कैप की बात करोगे, सेक्टोरल फंड्स की बात करोगे, अपनी एस I P रोक रहे हैं या फिर न्यू रजिस्ट्रेशन रोकने में लगे हुए हैं, ताकि जो रिटेल इन्वेस्टर है वो बहुत ज्यादा पैसा देना, क्योंकि इनफ्लो बहुत ज्यादा है और मार्केट और सेक्टर्स काफी सारे ओवर वैल्यूड हो चुके हैं, जिस वजह से म्यूचुअल फंड्स भी कहीं ना कहीं थोड़ा सिक्योर खेलने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप ये समझो कि एज अ ए एम सी उसको तो फायदा है ना आपसे पैसा लेकर के लगाने में, लेकिन वो प्रिकॉशन ले रही है। क्यों? क्योंकि उसको ये पता है इस समय पर जो भोले रिटेल इन्वेस्टर हैं वो ये नहीं समझ रहे कि भाई पैसे लगेंगे तो पैसा गिर भी सकता है, बढ़ भी सकता है। बस वो ये सोच रहे हैं कि जिस हिसाब से रैली चल रही है उस हिसाब से ही रैली चलती रहेगी। अब बात करते हैं यू एस मार्केट की कि भाई वहां पे करेक्शन क्यों आ रहा है। एज we discussed कि भाई जॉब इशू की वजह से वहां पे करेक्शन आ रहा है।
अब मेजर प्रॉब्लम क्या है कि भाई इससे डील कैसे करें और यू एस इससे डील कैसे करेगा, एज एन इंडियन हम इससे कैसे डील कर सकते हैं, इस पे बात करते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम्स तो मैंने बहुत ज्यादा आपको गिनवा दी हैं। सबसे पहले बात करते हैं यू एस की। देखो यू एस के अंदर आने वाला है इंटरेस्ट रेट कट सितंबर में, जिस वजह से ये जो रिसेशन वाली बात है उससे डील ये कर पाएंगे। और मोस्ट प्रॉब्ली ये भी हो सकता है कि शायद बीच में भी कोई ना कोई एकदम से रेट कट कर दें अगर रिसेशन वाली you know problems जल्दी देखने को मिले। तो सबसे पहली चीज इंटरेस्ट रेट कट होगा, इन सारी चीजों से आप बच पाओगे। इसी वजह से कई बार आप देखोगे मेरे चैनल पर आ रहा है कि भाई एक बैड न्यूज है, उसी के साथ साथ आ रहा है भाई यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बन रही है। क्यों? क्योंकि बैड न्यूज में ही अपॉर्चुनिटी बनती है। आपको ये समझना पड़ेगा कि ब्रॉड माइंड, आप सब समझ गए ना, सीख गए, फिर आप जाकर के अपने डिसीजन ले पाओगे। तो ये मत सोचो कि भाई आज मार्केट क्रैश की वीडियो है, कल कहते हैं बल्क बाइंग की अपॉर्चुनिटी है, परसों कहते हैं बुल रन में। क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें आपस में एक दूसरे से लिंक्ड है, तो आप सारे एस्पेक्ट समझोगे तभी आप डिसीजन ले पाओगे, right. So overall interest rate cut होगा तो भाई ग्लोबल रिसेशन से कहीं ना कहीं डील कर पाएगा यू एस। जैसे इंटरेस्ट रेट कट होगा तो कहीं ना कहीं ज्यादा कंपनियां लोन लेगी, ज्यादा लोगों को जॉब मिलेगी और ज्यादा लोगों से ज्यादा लोगों को जॉब मिलेगी, तो जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट इस समय पे सबसे हाई है वो कहीं ना कहीं कम होना शुरू हो जाएगा यू एस के अंदर। और सेम उसी का इंपैक्ट पूरी दुनिया पे दिखेगा। जैसे जैसे मैंने इनिशियल लेवल पे बताया कि अगर जापान जाकर के क्रैश करता है, जापान की इकोनॉमी बर्बाद होती है तो पूरी दुनिया पे इंपैक्ट आएगा। अगर यू एस की इकोनॉमी अच्छा करती है तो पूरी दुनिया पे इंपैक्ट आएगा। इसको हम कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट, इसको हम कहते हैं स्नोबॉल इफेक्ट। आप कुछ भी कहना चाहो, दोनों के दोनों एक ही तरीके से काम करते हैं मेनली, ठीक है। अब बात करते हैं इंडियन बाजार की। इंडियन बाजार स्लोली स्टेडली बबल के अंदर फॉर्म हो रहा है कि भाई अभी रेवेन्यूज नहीं बन रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा पैसा जो है इन्फ्लेट हो रहा है। इसी वजह से अगर आप देखोगे कई बार हाई वैल्यूएशन वाले स्टॉक्स भी काफी तेजी से गिरना शुरू हो जाता है because revenues नहीं है। अब मैंने कल एक वीडियो बनाई थी H D F C defence fund के ऊपर कि भाई वहां पे थोड़ा संभल करके इन्वेस्ट करो। ज्यादातर लोग कह रहे हैं अरे भाई ये म्यूचुअल फंड अच्छा है, ये स्टॉक्स अच्छे हैं, ये मल्टी बैगर बनेंगे, ये वो ये वो। एज ए डिफेंस इंडस्ट्री बहुत अच्छा है। देखो इंडस्ट्री में कोई इशू वाली बात है ही नहीं कि इंडस्ट्री कोई खराब होती है, इंडस्ट्री सब सही होती है, लेकिन एज अ इन्वेस्टर आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है। जैसे मैंने स्टार्टिंग के एग्जांपल में बताया कि आपको दो जगह सेम चीज मिल रही है, तो क्या आप ज्यादा पैसा देकर के वो चीज खरीदने की कोशिश करोगे? एक बेसिक लॉजिक लगाओ आप, ठीक है। आप बोलोगे नहीं, जब आप आलू प्याज भी खरीदते हो दो ठेले वालों से तो आप बोलोगे भाई इसकी आलू इसकी आलू ऑलमोस्ट सेम लग रही है, ये सस्ती मिल रही है तो मैं ये खरीद लेता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से बाजार होता है, जब हाई वैल्यूएशन में चला जाता है, इवन एक बेस्ट सेक्टर की बात करूं, मतलब one of the best sector कौन सा हो सकता है? बैंक्स हो सकते हैं, one of the best segment banks हो, जब बैंक हो सकते हैं। दो हज़ार बीस में बहुत पैसा बनाया लोगों के लिए, लास्ट पांच साल से बैंक्स में पैसा नहीं बना। क्यों? वो सेक्टर बेकार था? नहीं, वो सेक्टर बेकार नहीं था, वहां ओवर वैल्यूएशन थी। तो सेगमेंट बेकार नहीं होता, ओवर वैल्यूएशन मतलब आपने बहुत ज्यादा पैसा दे दिया ना किसी सस्ती चीज के लिए, तो वहां पे दो मेन काम हो सकते हैं। पहला काम हो सकता है प्राइस करेक्शन, मतलब जो जो स्टॉक प्राइस है वो नीचे गिरना शुरू कर देगा, एक जगह जाके कंसोलिडेट करेगा, इसको कहते हैं प्राइस करेक्शन। ये कब आता है? जब आप बहुत ही महंगी चीज खरीदते हो और वहां पे रेवेन्यूज नहीं आते।
दूसरा करेक्शन आता है कंसोलिडेशन, मतलब आपने जहां पे खरीद लिया ना, या जब एक सेगमेंट में चला गया वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता रहेगा। बेसिक एग्जांपल देता हूं इसका मैं, डीमार्ट अगर आप उठा के देखोगे कभी उस स्टॉक को, तो वो स्टॉक कभी भी बुरा था ही नहीं, वो स्टॉक तो हमेशा से ही अच्छा था। फिर वो कंसोलिडेट क्यों किया उसने दो साल? उसने इस वजह से कंसोलिडेट किया मेरे भाई क्योंकि उसका जो पीई था, वैल्यूएशन थे, वो काफी ज्यादा हाई हो गए थे। तो कोई अच्छी चीज अगर आप बहुत महंगे प्राइस पे भी खरीद लोगे तो आप ये समझो एक एक और इंसान आपको चाहिए जो आपसे भी महंगे प्राइस पे उसको खरीदे, ठीक है। तो जरूरी नहीं है अच्छी है तो आपको लेना ही लेना है, अच्छी है और महंगी है तो कोई फायदा नहीं है उसको लेने का, ठीक है। अगर आपने एक प्रॉपर्टी एक करोड़ की खरीदी और उसका प्राइस ही नहीं बढ़ रहा, उसकी टॉप नॉच जो क्वालिटी थी वो एक करोड़ के आसपास ही थी, तो आप किसी और को कैसे बेचोगे? वो बोलेगा भाई इसकी तो कीमत ही एक करोड़ है। तो जब तक उसका प्राइस नहीं बढ़ेगा वो कंसोलिडेट कर रहा है। सेम चीज सेम प्रॉपर्टी अगर आपको सत्तर लाख में मिल जाए तो दूसरा इंसान उसको खरीद लेगा आसानी से और आपका तीस लाख रुपए के आसपास बन जाएगा। ये मोटा मोटा मैंने आपको हिसाब समझा दिया कि वैल्यूएशंस क्या मैटर करते हैं ग्लोबल लेवल पे। सो, अब बात करते हैं सॉल्यूशंस की साइड। देखो एज एन इंडियन इन्वेस्टर्स मेरे हिसाब से थोड़ा अपॉर्चुनिटी फंड इस समय पे अच्छा रहेगा, क्योंकि अब जो प्रॉफिट बुकिंग है वो आपको बाजार में देखने को मिलेगी और पूरी तरीके से बाजार से एग्जिट करने की जरूरत तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा बाजार बीस तीस परसेंट क्रैश कर जाएगा वर्स्ट केस कंडीशन के अंदर, लेकिन पैसा आपका बनेगा तो stock market से ही बनेगा। तो यहाँ पे दो स्टेप आप जरूर ले सकते हो। पहला स्टेप जो कि इस समय पे वॉरेन बफे जी भी क्लियर है, उन्होंने रिसेंटली एप्पल के स्टॉक्स काफी सारे बेचे। क्यों? क्योंकि वो अपना एक कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं कि भाई अपॉर्चुनिटी दिखेगी मार्केट में तो डालेंगे, जैसे वॉरेन बफे सर हमेशा करते हैं और सजेस्ट भी करते हैं। इसी के साथ साथ आप क्या कर सकते हो कि जो आपको ओवर वैल्यूड सेगमेंट्स दिख रहे हैं, जैसे हमारे पास काफी सारे स्टॉक्स होते हैं जो ओवर वैल्यूड हो जाते हैं, उसके अंदर आप प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हो और अच्छे स्टॉक क्वालिटी सेक्टर्स के अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हो जहां पे आपको लगता है कि कंसिस्टेंट ग्रोथ आएगी। ये स, ये ये जो मार्केट है ये ऐसी मार्केट नहीं है कि आप बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूएशन पे चीजें खरीदोगे और उसके बाद भी पैसा बना लोगे, तो थोड़ा सा संभल के रहने में ज्यादा बेनिफिट होगा। मार्केट क्रैश होगी नहीं होगी वो अलग बात है, लेकिन ये सिक्योर खेलने का टाइम है, आंख बंद करके कहीं भी इन्वेस्ट करने का टाइम नहीं रहा मेरे भाई। सो I hope आपको समझ आ गया होगा कि इस समय बाजार के अंदर मेजर प्रॉब्लम क्या चल रही है और आप उससे कैसे डील कर सकते हो। वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.